नमस्कार, Competition Community के मेंस GUIDANCE PROGRAMME के वीडियोस में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। छत्तीसगढ़ का सेक्शन हम लोग डील कर रहे हैं और फाइनली ये छत्तीसगढ़ का आखिरी पार्ट का वीडियो है जो कि है क्या, छत्तीसगढ़ का सामाजिक परिदृश्य, सोशल एस्पेक्ट्स ऑफ छत्तीसगढ़। तो ये जो सेक्शन है ना, ये आपको मिलने वाला है पेपर नंबर 6 के पार्ट नंबर 3, मतलब भाग 3 में। तो बिना टाइम को वेस्ट करें क्या करते हैं, अपन सीधा आ जाते हैं किस पे, सिलेबस पे। देखिए सिलेबस को फिर से मैंने क्या किया है, तो कोशिश की है कि 3 भागों में मैं इसे बांट दूं। पहला भाग क्या है समझिएगा, तो पहला जो भाग है वो छत्तीसगढ़ में जनजातियों की लोक कला संस्कृति। तो ट्राइब्स जो हैं, जनजातियां जो हैं, उनकी लोक कला संस्कृति वाला जो सेक्शन है उसको सबसे पहले देखते हैं। तो देखिए उसमें क्या क्या है। तो यहां से चालू होता है जनजाति सामाजिक संगठन, ट्राइबल सोशल ऑर्गेनाइजेशन। फिर है क्या, विवाह, मैरिज सिस्टम, ठीक है, ट्राइबल, अरे कवर हाल था इसका, ट्राइबल सोशल ऑर्गेनाइजेशन। अब विवाह, मैरिज, परिवार, इनकी फैमिली, इनके गोत्र, क्लैन, युवा समूह, मतलब लगभग आप युवा गृह कह लो, यूथ डॉर्मिटरी। इसके अलावा जनजातियों का क्या देखना है, विकास, ट्राइबल डेवलपमेंट। अब इसके लिए संवैधानिक व्यवस्था, जो कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम है, जिसके अंतर्गत इनका जो विकास है उसका इतिहास, हिस्ट्री देखना है। इसके लिए प्रोग्राम्स या कार्यक्रम्स या क्या नीतियां या पॉलिसीज बनी हैं, इन्हें देखना है। क्लियर है? तो ये तो जनरल टॉपिक हो गया। अब छत्तीसगढ़ पे आ जाएंगे डायरेक्ट। तो छत्तीसगढ़ की विशेष पिछड़ी जनजातियां, particularly vulnerable tribal groups of Chhattisgarh, PVTGs. उसके अलावा छत्तीसगढ़ की अन्य जनजातियां, अदर ट्राइब्स। फिर है अनुसूचित जनजातियां, सॉरी अनुसूचित जातियां, जनजाति देख चुके हैं, अनुसूचित जातियां, शेड्यूल्ड कास्ट, और उसके बाद अन्य पिछड़ा वर्ग, ओबीसी की जातियां। इन सब चीजों को देखना है। अब ट्राइब्स वाले सेक्शन में आगे क्या है, तो देखिए छत्तीसगढ़ के जनजातियों में प्रचलित प्रमुख आभूषण एवं विशेष परंपराएं। तो स्पेशल कस्टम्स, साथ में आभूषण मतलब ऑर्नामेंट्स, जो कि पॉपुलर हैं छत्तीसगढ़ की जनजातियों में, छत्तीसगढ़ की ट्राइब्स में। उसके अलावा जनजातियों की समस्याएं, ट्राइबल प्रॉब्लम्स, जिसमें एक है पृथक्करण, एलिनेशन, प्रवासन मतलब माइग्रेशन, और पर संस्कृतिकरण मतलब एकल्चरेशन।
तो इतनी सारी चीजें हम एक सेक्शन में रख सकते हैं, वो है क्या, जनजातियां और उनकी संस्कृति। तो ट्राइब्स और उनका कल्चर, ये एक सेक्शन हो गया। अब अगला जो सेक्शन है वो कौन सा रहने वाला है, तो इसमें हम छत्तीसगढ़ जो है हमारा स्टेट, उसकी संस्कृति के बारे में देखते हैं। इसमें सिर्फ ट्राइब्स का और इसमें एज अ होल पूरे राज्य का, तो ट्राइब्स को छोड़ के बचा जो वो राज्य का हमारा मान लेते हैं। तो ट्राइब्स का देख लिया, राज्य में क्या-क्या देखना है, तो राज्य छत्तीसगढ़ की लोक कला जो है, मतलब फोक आर्ट जो है छत्तीसगढ़ का, उसे देखना है। लोक साहित्य एवं प्रमुख लोक कलाकार, तो फोक लिटरेचर और जो मेन फोक आर्टिस्ट्स हैं छत्तीसगढ़ के, उन्हें देखना है। लोकगीत, तो छत्तीसगढ़ी फोक सॉन्ग्स, लोक कथा फोक टेल्स कह लीजिए, लोकनाट्य फोक थिएटर। क्लियर है ये, ठीक है। इसके अलावा मुहावरे और लोकोक्ति, मतलब क्या आ जाएगा ये, इडियम्स एंड फ्रेजेस। उसके बाद जनौला मतलब रिडल्स मान लीजिए, फिर हाना, एक ठो हाना। क्लियर, ठीक है भाई, इतना हो गया। इतने को अपन छत्तीसगढ़ राज्य की संस्कृति में रख सकते हैं। तो पहला ये जो था ये ट्राइबल, ये ट्राइबल कल्चर मान लो, art and culture, TSC, tribes and tribal art and culture, ये पहला जो पिंकिश टाइप का सेक्शन दिख रहा है। और नीला जो है वो क्या है, तो ये छत्तीसगढ़ का आर्ट एंड कल्चर है, ट्राइब्स को छोड़ के बाकी बचा हुआ। अब जो बाकी बच गया ना, उसमें बहुत सारा चीज एक साथ है। क्या-क्या चीज एक साथ है देखिए जरा, ग्रीन कलर का करते हैं। तो छत्तीसगढ़ राज्य के साहित्य, संगीत एवं ललित कथा के क्षेत्र में, ललित कला के क्षेत्र में स्थापित संस्थाएं, तो ऐसे इंस्टीट्यूशंस जो कि लिटरेरी, सिंगिंग और आर्ट्स से संबंधित हैं। क्लियर है। उसके बाद ये जो एरियाज हैं इसमें छत्तीसगढ़ शासन, गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ ने कौन-कौन से सम्मान और पुरस्कार, प्राइजेस चालू किए हैं, उन्हें देखना है। फिर छत्तीसगढ़ की आगे लोक संस्कृति है, और तो लोक संस्कृति तो यहाँ पे काफी कुछ देख ही चुके हैं, रिपीट आ गया ये। तो फोक कल्चर छत्तीसगढ़ का। अब देखिएगा छत्तीसगढ़ राज्य के प्रमुख मेले तथा पर्व त्योहार और राज्य के पुरातात्विक संरक्षित स्मारक एवं स्थल तथा उत्खनित स्थल। तो बेसिकली इसमें क्या करना है, तो छत्तीसगढ़ स्टेट जो है उसके मेन मेला या पर्व त्योहार, फेयर्स एंड फेस्टिवल्स, ये देखना है।
तो फेयर्स एंड फेस्टिवल्स वाला मतलब फिर से यही लोक संस्कृति, मतलब छत्तीसगढ़ की संस्कृति जो ब्लू देख रहे थे वही वाला सेक्शन में आ जाएगा। और उसके बाद क्या है लास्ट में, तो हमारे यहाँ पर ऐसे पुरातात्विक स्मारक मतलब आर्कियोलॉजिकल साइट्स मान लेते हैं, ठीक है, जिन्हें क्या करके रखा गया है, संरक्षित कंजर्व करके रखा गया है, ठीक है। और फाइनली छत्तीसगढ़ जो है राज्य, उसके द्वारा चिन्हांकित पर्यटन स्थल, पर्यटन स्थल मतलब तो ये टूरिस्ट डेस्टिनेशंस हो गए स्टेट के। फिर राष्ट्रीय उद्यान, नेशनल पार्क, अभ्यारण्य, अभ्यारण्य मतलब क्या हो गया भाई, वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी, बस्तर के जलप्रपात, गुफाएं, तो बस्तर के वाटरफॉल्स और केव्स, और फाइनली छत्तीसगढ़ के प्रमुख संत, मेन सेंट्स ऑफ छत्तीसगढ़। तो ये ग्रीन का जितना सेक्शन है ना, इसको हम अन्य करके मान सकते हैं। इसमें एक चीज बस आपको ध्यान रखना है, बीच में छत्तीसगढ़ का कल्चर वाला जो सेक्शन है ना, वो वापस से रिपीट हो गया है, ठीक है। छत्तीसगढ़ की लोक संस्कृति ये वाला सेक्शन जिसमें राज्य के मेले, पर्व और त्योहार, ये इतना सेक्शन जो है ना, ये वापस से किसका आ गया है, तो छत्तीसगढ़ का कल्चर। तो इतिहास, इतिहास बोलता हूँ, लोग, ये जो आर्ट एंड कल्चर वाला जो सेक्शन है, इसको हम तीन पार्ट्स में बांट सकते हैं। आई होप आप समझ गए होंगे। पहला एक सेक्शन है जिसमें क्या है, जनजातियां हैं और उनका कल्चर है। सेकंड, जनजातियों को छोड़ के बाकी छत्तीसगढ़ का कल्चर, और थर्ड जो है कुछ अन्य चीजें हैं, अदर टॉपिक्स हैं, ठीक है भाई। अब इसी का ये इंग्लिश में है, मैं सामने से हट जाता हूँ, आप लोग स्क्रीनशॉट करके इसको ले लीजिएगा। ये थोड़ा सा दिखा देता हूँ ऐसा। चलिए, अब बेसिकली क्या है, तो अपन समझते हैं कि ये जो पार्ट है आर्ट एंड कल्चर का, वो कौन से पेपर में है और कितने मार्क्स का आने वाला है। तो देखिएगा, सबसे पहले ये पेपर नंबर सिक्स जो है उसके पार्ट थ्री में है, ठीक है। तो शुरुआत में भी आपको बताया था पेपर नंबर सिक्स के पार्ट नंबर थ्री में है करके, ठीक है। चलिए, अब इसमें कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं, तो क्वेश्चंस का पैटर्न बताता हूं। तो क्वेश्चन दो नंबर का भी आएगा, चार का भी, आठ का भी और पंद्रह का भी। तो दो नंबर के कितने क्वेश्चन आएंगे, आठ। आपको किसी भी प्रकार का कोई भी ऑप्शन नहीं रहेगा, सब करने हैं। मतलब पीएससी चाहती है कि आप सब करो, ना चाहते हो तो मत करो, ठीक है। फिर चार नंबर जो है इसके कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, तो आने वाले हैं पांच। आठ के कितने आने वाले हैं, तीन। और पंद्रह के वैसे तो दो रहेंगे, आपको कोई एक करना है। तो पंद्रह नंबर का बस ऐसा क्वेश्चन रहता है जिसमें क्या रहेगा, ऑप्शन। डिटेल में कई बार ये मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन जो है इसको मैं आप लोगों से डिस्कस कर चुका हूँ, तो बार बार उन्हीं उन्हीं चीज़ों को अननेसेसरी लंबा लंबा नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। पुरानी वीडियोस में आई होप आप लोग समझ ही गए होंगे। तो दो नंबर के आठ क्वेश्चन, तो दो नंबर से कितने हो गए कुल, सोलह। चार नंबर के पांच क्वेश्चन मतलब कुल हो गए बीस।
आठ के तीन मतलब चौबीस और पंद्रह का एक पंद्रह। तो टोटल मार्क्स जो है इस सेक्शन में वो है सेवेंटी फाइव या इस पार्ट में। तो ये जो पार्ट है सोशल एस्पेक्ट्स ऑफ छत्तीसगढ़ या आर्ट एंड कल्चर वाला, ये मेंस में सेवेंटी फाइव मार्क्स का आएगा पेपर नंबर सिक्स में। वर्ड लिमिट की बात करूं तो जो दो नंबर का क्वेश्चन होता है ना, इसका वर्ड लिमिट होता है थर्टी, चार का जो होता है वर्ड लिमिट होता है सिक्सटी, आठ का होता है वर्ड लिमिट सौ और पंद्रह का होता है वर्ड लिमिट एक सौ पचहत्तर। समझ में आया? तो बेसिकली जब दो नंबर का आप क्वेश्चन लिखेंगे तो word limit thirty words, approximately line कहूं तो फोर, फोर मार्कर लिखोगे तो sixty words, number of lines कहोगे तो छः, एट मार्कर लिखोगे तो वर्ड लिमिट सौ मतलब लगभग लाइंस दस, और पंद्रह का लिखेंगे तो वन सेवेंटी फाइव मतलब मोटा मोटी बीस लाइन मान के चलिए। ये ऑन एन एवरेज बताया हूं मैं, कई बार मैंने देखा है कि अलग अलग ईयर्स में जो मेंस के पेपर थे उसमें नंबर ऑफ लाइंस जो है वो कम ज़्यादा, कभी थर्टी वर्ड्स में तीन लाइन भी दिखा है, कभी पांच लाइन भी दिखा है, ठीक है। तो आप परेशान मत हो ना, आप कुछ लोग बहुत परेशान होते हैं, सर लाइन बढ़ जाएगा तो क्या करेंगे। अरे तो वर्ड लिमिट तो वही है ना, वर्ड लिमिट थोड़ी बढ़ रहा है, आपको वर्ड लिमिट में लिखना है, लाइन कितना भी रहे क्या दिक्कत है उसमें। क्लियर है? पांच सौ लाइन दे दे, इसका मतलब ये थोड़ी है। क्लियर है? चलिए अब थोड़ा सा एनालिसिस किया है मैंने। अब ये पर्यटन लिखा है ना, इसको अपन अन्य मान लेते हैं, अदर्स। तो राज्य की लोक कला संस्कृति, जनजाति लोक कला संस्कृति और अन्य, ये तीन पॉइंट्स हैं। राज्य की लोक कला संस्कृति में एक्चुअली दो नंबर के कितने क्वेश्चन आए हैं? दो। पेपर 2021 का देख रहे हैं। जनजाति लोक कला संस्कृति, ट्राइबल जो लोक कला संस्कृति है, ठीक है, उसमें पांच आए हैं, अन्य में से एक आया है। अब अगर फोर मार्क का क्वेश्चन देखोगे तो राज्य वाला जो है इसमें से दो, फिर जनजाति का जो लोक कला संस्कृति है, ट्राइबल आर्ट एंड क्राफ्ट या लोक कला संस्कृति, ठीक है, तो tribal folk art and craft कहना चाहिए, तो इसमें से दो और अन्य में से एक। आठ नंबर का देखें तो राज्य वाले में से एक आया है, ट्राइबल से एक आया है और अदर टॉपिक्स मिलाकर एक। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन देखोगे तो एक जनजाति और एक अन्य में से। इसका मतलब ये हुआ कि बेसिकली अगर सिर्फ मैं बात करूं राज्य की लोक कला संस्कृति की, तो हमारा जो स्टेट है उसमें फोक आर्ट एंड क्राफ्ट, उसमें सब कुछ आ गया। तो दो नंबर का कितना क्वेश्चन आया है? दो, मतलब चार नंबर का, चार नंबर का कितना आया है? दो, मतलब आठ, और आठ का एक आया तो आठ। तो कुल कितने मार्क्स का आया ये? तो आठ दूनी सोलह और चार बीस नंबर का, ठीक है। ये जनजाति लोक कला संस्कृति की अगर मैं बात करूं, tribal folk art, folk art and craft, और इसमें ट्राइब्स भी जुड़े हुए हैं साथ में, तो बेसिकली इसमें दो नंबर के पांच क्वेश्चन आए हैं मतलब दस, चार नंबर के दो आए हैं मतलब आठ, आठ नंबर का एक आया है मतलब आठ, और पंद्रह का एक आया है मतलब पंद्रह। तो पंद्रह दस पच्चीस और आठ दूनी सोलह, मतलब लगभग फोर्टी वन। अब इसमें पंद्रह जो है वो ऑप्शनल है, अगर इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो पंद्रह वाला आपको मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। अब अन्य बाकी सभी टॉपिक्स में से तो दो नंबर का एक क्वेश्चन आया है तो दो, चार का एक आया है तो चार, आठ का एक आया है तो आठ, और पंद्रह का एक आया है तो पंद्रह। आठ दो दस, चार चौदह, पंद्रह, ट्वेंटी नाइन मार्क्स मैक्सिमम आ सकता है। पंद्रह या तो आप यहाँ जोड़िए या तो आप यहाँ जोड़िए, दोनों नहीं जोड़ सकते। क्लियर है ये बात? ठीक। तो ये था कौन सा पेपर 2021 का। अब 2020 की बात करें तो हमारे जो राज्य की लोक कला संस्कृति वाला जो सेक्शन है, इसमें से दो नंबर का दो क्वेश्चन आया, मतलब चार नंबर का हो गया, चार का एक आया है मतलब फिर चार का, आठ का एक आया है मतलब आठ, और पंद्रह का एक आया है तो पंद्रह, चार चार आठ दूनी सोलह, पंद्रह इकतीस। जनजाति लोक कला संस्कृति दो नंबर के पांच क्वेश्चन तो हो गए कितना दस, चार के दो मतलब आठ, आठ के दो क्वेश्चन मतलब सोलह, और फाइनली पंद्रह का एक मतलब पंद्रह। तो अट्ठारह और सोलह हो गया कितना, लगभग थर्टी फोर प्लस पंद्रह फोर्टी नाइन अप्रॉक्सीमेटली, ठीक है। और पर्यटन की बात करूं तो दो नंबर का पर्यटन क्या है, इसको तो अपन ने अन्य कर दिया था ना सारा, तो दो नंबर का एक क्वेश्चन मतलब दो, और चार नंबर के दो क्वेश्चन मतलब आठ। क्लियर है ये बात? तो मतलब यहां से आठ और दो दस नंबर का आया है। अब पंद्रह यहाँ दोनों में ऑप्शन था, तो चाहे इसमें जोड़िए चाहे इसमें जोड़िए, दोनों में से कोई एक जुड़ेगा। तो यहाँ पर दो पेपर्स पे आप देख रहे हैं कि देखो जनजाति लोक कला संस्कृति जो है इसका तो वेटेज दोनों पेपर्स में है, यहाँ पर भी ज्यादा है और अगले पेपर में भी क्या है तो ज्यादा ही है। अब दो हज़ार इक्कीस की अगर बात करें अपन, तो इक्कीस की बात करेंगे तो अन्य वाला सेक्शन का वेटेज ज्यादा था, बीस की अगर बात करेंगे तो थोड़ा सा ज्यादा किसका है, जो हमारे स्टेट का folk art and craft culture है, ठीक है, लोकल संस्कृति, उसका वेटेज थोड़ा ज्यादा है। बट एक चीज को जरा समझिएगा आप, इसका तो हर साल ज्यादा मिल रहा है ना, मतलब ये सेक्शन तो एकदम फोकस्ड होना चाहिए। ये सेक्शन कैसा होना चाहिए, एकदम फोकस्ड, ठीक। अब फाइनली आ जाते हैं दो हज़ार उन्नीस पे। अब राज्य की बात करें तो दो नंबर के तीन क्वेश्चन मतलब छः, चार के दो मतलब आठ, आठ का एक मतलब आठ, पंद्रह का नहीं तो आठ दूनी सोलह छः बाईस, अब जनजाति लोक कला संस्कृति, तो दो नंबर का कितना क्वेश्चन है, दो तो चार, चार का एक मतलब चार, आठ का एक मतलब आठ का एक मतलब कितना हुआ जी, आठ, और पंद्रह का दो है तो दोनों में इसको एक ही लिखोगे तो पंद्रह जोड़ देता हूँ, तो कितना हो गया, चार और चार आठ, दूनी सोलह और पंद्रह इकतीस। और पर्यटन मतलब ये अन्य वाला है ना, सब मिलाकर, तो दो नंबर का तीन मतलब छः, चार नंबर का दो मतलब आठ, आठ का एक मतलब आठ, तो यहाँ से लगभग बाईस। मतलब लास्ट थ्री इयर्स का जो पेपर है उसका एनालिसिस करने पर आपको ये पता चलेगा कि जो ट्राइबल आर्ट एंड क्राफ्ट, जनजाति लोक कला संस्कृति वाला जो सेक्शन है, ये सेक्शन इंपॉर्टेंट हमेशा सबसे ज़्यादा रहा है। किसी वर्ष राज्य की लोक कला संस्कृति से ज़्यादा क्वेश्चन आया है और किसी वर्ष बचे हुए टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन आया है। मतलब इस पे तो आपको महारत बिल्कुल होनी चाहिए। ठीक है, चलिए अब बेसिकली समझिएगा ये जो सेक्शन है इसमें आंसर राइटिंग का की क्या है। तो इस सेक्शन में आंसर राइटिंग की में अगर पर्यटन टाइप का कोई क्वेश्चन आया है तो मैप, अब इसमें क्वेश्चन बहुत ईजी आते हैं, और अगर कल्चर टाइप का कोई क्वेश्चन आया है तो पॉइंट वाइज अप्रोच। मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे बताऊंगा कि कैसे आपको पॉइंट वाइज अप्रोच जो है उसको ध्यान में रखना है। तो मैप और पॉइंट वाइज अप्रोच जो है इस दोनों चीज़ों को आपको क्या करना है, ध्यान में रखते हुए आंसर राइटिंग को करना है। अब हम 2021 का पेपर देखते हैं एक बार मेंस का, और इसमें से थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए सबसे पहले जो है पहला क्वेश्चन दो नंबर का था, अनुसूचित जाति जो है शेड्यूल कास्ट, इसका क्या दीजिए, परिचय दीजिए। मतलब बेसिकली कुछ मत करिएगा, परिभाषित, सॉरी परिचय नहीं, परिभाषित मतलब डेफिनेशन, तो वर्ड टू वर्ड लिख देना है इसको, तो इसको अपने वर्ड्स में कुछ करना ही नहीं है। तो ये एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है, एक डेफिनेशन है, किस आर्टिकल के आधार पर क्या आधार है, किसने किया है, इतना बता दोगे आपका काम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, अगरिया जनजाति के पारंपरिक व्यवसाय पर प्रकाश डालिए। अब एकदम फैक्चुअल पूछ दिया सीधा कि अगरिया जनजाति है उसका एक पारंपरिक व्यवसाय है, आप बताइए। तो हमेशा याद रखना ऐसे छोटे फैक्चुअल क्वेश्चन जो हैं जहां पर एक आध दो फैक्ट आने वाला है तो उसमें लंबा घुमाना नहीं है। चेकर लाइन पढ़ना चालू करे, पहले लाइन में इसका आंसर जो है आना चाहिए। जबरदस्ती तीन लाइन तक इसका इंट्रोडक्शन लिखने के बाद मत लिख देना कि क्या है इनका ट्रेडिशनल ऑक्यूपेशन, नहीं तो नंबर कम मिलने वाला है फिर। तो ये है फर्स्ट लाइन में कम से कम आना चाहिए। अब अगला क्वेश्चन, सुरुजबाई खांडे जो है इनका परिचय दीजिए। तो सुरुजबाई खांडे का परिचय अब आप किन किन पॉइंट्स में सोच सकते हो। तो सबसे पहला प्रश्न आता है कि ये कौन थी, फिर ये कहाँ से थी और ये फिर किस चीज से संबंधित थी और जिससे संबंधित थी उसके रिस्पेक्ट में इनकी कोई उपलब्धि है क्या। क्लियर है ये? तो ऐसे चार पॉइंट आपको सोचने पड़ेंगे, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन क्या है, भोजली का महत्व। तो भोजली पता है आपको क्या है भोजली और इसका महत्व क्या है, ये भी पता है। तो सिर्फ महत्व नहीं बताना है, महत्व से चालू करिए और लास्ट में आंसर में ये भी बताइए कि भोजली जो है वो क्या है। तो आप महत्व बताएंगे तो अपने आप क्या आपको बताना पड़ेगा कि भोजली लोक पर्व का महत्व करके फिर आप सीधा महत्व पर आ जाएंगे। तो बता ही दिए क्या है महत्व, और इसमें यह भी बता देना कि ये किस समय मनाया जाता है। क्लियर है ये? तो पॉइंट वाइज अप्रोच ध्यान में रखेंगे। अब सरगुजा अंचल की बोलियों के नाम लिखेंगे, तो सीधा फैक्चुअल क्वेश्चन है ये। सुआ नृत्य की विशेषता बताइए। अब देखिए सीधा विशेषता पूछा है, नृत्य है ये भी बता दिया है, तो आपको क्या क्या बताना है। अवसर, अवसर भी तो विशेषता है, हमेशा थोड़ी करते रहते हैं। दूसरा, कौन करता है, उसके अलावा कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट यूज होता है कि नहीं, और फिर ये जो डांस है ये सब डांस से थोड़ा अलग होता है, पता है कि नहीं, तो ये कैसे की जाती है या कैसे इस डांस को किया जाता है, तो ये सब क्या है, इसकी विशेषता है। पॉइंट्स को ध्यान में रखना। फिर राम राम के बेरा का अर्थ क्या है, फैक्चुअल क्वेश्चन आ गया। फिर शिवरी नारायण का धार्मिक महत्व, यहाँ पर मैप में शिवरी नारायण को दर्शा दीजिएगा। अब महत्व पूछता तो बहुत सारे महत्व थे, आर्थिक है, धार्मिक है, भौतिक है, लेकिन यहाँ सीधा धार्मिक ही पूछा तो आपको डायरेक्ट धार्मिक महत्व बताना है। क्लियर है? तो मंदिरों के बारे में बताना है और रामायण की चर्चा जरूर करना है, रामायण काल की। चलिए अब आ जाते हैं अगला जो भाग था जिसमें चार नंबर के क्वेश्चन है। तो पहला है पंछी, पंथी जो नृत्य है इसका क्या करिए, परिचय दीजिए। तो सबसे पहले जो है आपका एक लाइन आना चाहिए कि पंथी डांस का इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में क्या आएगा, कौन करते हैं, कब करते हैं, ये इंट्रोडक्शन हो गया। इसके बाद अगला आना चाहिए इसे कब किया जाता है। अच्छा कब बता दिया हूं, गलती से डबल हो गया, तो कौन कब हो गया, इसे कैसे किया जाता है, तो कौन कब कैसे, फिर इसका क्या महत्व है। तो इंट्रोडक्शन में क्या लिखे, कौन किए, कब किए, इंट्रोडक्शन पॉइंट मत डालना ना, शुरुआत यहीं से करना, फिर कैसे किए और उसका महत्व क्या है। फिर वही भतरा नाट, फिर भतरा नाट जो है इसे कौन करते हैं, फिर ये क्या है। अगर अवसर मिल जाए तो अच्छा है, किसी भी क्वेश्चन का भतरा नाट का नहीं मिलेगा वैसे, ठीक है, तो अवसर, ठीक। और इसकी अगर कुछ विशेषता है तो विशेषता जरूर लिखिए, तो ऐसे पॉइंट्स पे लिखिए हमेशा।
अब छत्तीसगढ़ की बिरहोर जनजाति का परिचय दीजिए। अब इसमें क्या रहेगा, फिर से बिरहोर का एक इंट्रोडक्शन छोटा सा, उसके बाद इनका सोशल एस्पेक्ट या सामाजिक परिदृश्य कि इनका कोई युवा गृह है क्या, इनके परिवार की क्या विशेषता हो जाती है, क्लियर है ये, कौन सा त्योहार मनाते हैं, कौन सा गाना गाते हैं, कौन सा नृत्य करते हैं, इनकी अर्थव्यवस्था क्या करते हैं ये, और फाइनली इनके बारे में अगर कोई अन्य तथ्य है तो पुस्तक तो जानते होंगे आप लोग, एस सी रॉय वाला, वो लिख दीजिएगा। फिर दुब्भर लदू अषाढ़, अब इसको समझाना है, इसको पता रहेगा तो ही समझा पाओगे। अब छत्तीसगढ़ के राष्ट्रीय उद्यानों के बारे में लिखिए, तो सबसे पहले एक तो मैप होना चाहिए राष्ट्रीय उद्यानों के बारे में, और क्या होना चाहिए तो एक टेबल। टेबल में क्या करिए आप लोग, तो राष्ट्रीय उद्यान, कॉमन पॉइंट्स, गठन, क्षेत्रफल, विशेषता, गठन, क्षेत्रफल, विशेषता, ऐसे करके आप बना सकते हैं। अब है एट मार्कर क्वेश्चन, तो छत्तीसगढ़ के पद्म पुरस्कृत जो विभूतियां हैं, पद्म अवार्डीज हैं, उनमें से किन्हीं तीन पर क्या करिए टिप्पणी। बहुत इजी है, तीन कोई भी इंपॉर्टेंट लोग चुन लीजिए जिनके बारे में आप लिख सके, लगभग दस लाइन रहेगा, सबके बारे में मोटा मोटा मान के चलो तीन तीन लाइन लिखना है, हो जाएगा। फिर क्या है, बारसूर के पुरातात्विक महत्व का विवरण दीजिए। तो बारसूर का आपको महत्व तो बताना है, लेकिन किस दृष्टिकोण से, पुरातात्विक। तो आपको मैप के माध्यम से बारसूर को प्लॉट करना होगा और जितनी भी पुरातात्विक चीजें हैं, जैसे आपको पता है बत्तीसा मंदिर है, मामा भांजा मंदिर है, तो इन सभी चीजों के बारे में आपको डिटेल में बताना पड़ेगा, कौन बनाया, कब बनाया, जिसकी जानकारी है और जिसकी नहीं है उसको छोड़ दीजिएगा। फिर है उरांव जनजाति के युवागृह पर लेख लिखिए। अब उरांव जनजाति का युवागृह की अगर बात करें तो सबसे पहले थोड़ा सा युवागृह जो है इसके बारे में परिचय दीजिएगा, क्लियर है। उसके बाद बताइएगा कि ये जो उरांव जनजाति है उसके युवा गृह का स्ट्रक्चर क्या होता है। स्ट्रक्चर मतलब उम्र के हिसाब से आपको पता है ना, इसमें सदस्यों का नाम है तो उसे समझाइएगा। फिर जो प्रधान सदस्य होता है उसको क्या बोलते हैं, महिला और पुरुष दोनों में। अंत में क्या बताइएगा, इसका ऑब्जेक्टिव या उद्देश्य क्या होता है। तो ऐसे ना इस पेपर में जितना आप क्या करेंगे, चीज़ों को डिवाइड करके लिखेंगे उतना बेहतर होने वाला है। पॉइंट में लिखिए, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन है, अब सीधा हम पंद्रह मार्क्स वाले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, छत्तीसगढ़ के वीर नारायण सिंह पर क्या करना है, एक निबंध लिखना है संक्षिप्त में। तो ब्रीफ ऐसे लिखना है वीर नारायण सिंह जी पर। तो सबसे पहले आपको थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा कि वीर नारायण सिंह जी कौन थे, ठीक है। उसके बाद बताइएगा क्या इंपॉर्टेंस, कि नायक थे किसके, सोना खान विद्रोह। और उसके बाद फिर डिटेल में आप इस विद्रोह के बारे में बताएंगे तब तक जब तक इनकी फांसी का समय नहीं आएगा तब तक का पूरा का पूरा डिटेल। और लास्ट क्वेश्चन जो आया था वो क्या था, छत्तीसगढ़ी भाषा और साहित्य जो है इस पर क्या करना है आपको, निबंध। तो बेसिकली वैसे तो ये सेक्शन जो है किसमें से आ गया अपना आर्ट, इसमें क्या बोलते हैं जो पेपर नंबर वन है लैंग्वेज वाला सेक्शन उसमें से आ गया। लेकिन कई बार प्री में सॉरी मेंस में ऐसा देखने को मिलता है कि अमूमन एक कोई सेक्शन है उसका क्वेश्चन दूसरे सेक्शन में आ गया, तो ऐसा होता रहता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो आप लोग मानसिक रूप से उस पर क्या कहिएगा, तैयार रहिएगा। चलिए, तो आई होप ये जो सेक्शन है इसमें से अप्रोच जो है आपको समझ में आ गया हो, मेरा एनालिसिस जो है आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो इस वीडियो को रखता ही यहीं तक और आप सभी से मुलाकात होगी मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.